नमस्कार, Quick India चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Snapchat पर चैट सेटिंग कैसे करते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। Snapchat पर चैट सेटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में Snapchat ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल आइकन का ऑप्शन दिखेगा, अब आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे में एक my friends का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको जिस भी फ्रेंड का चैट सेटिंग करना है, सिंपल आपको उसके नेम पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल आइकन का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको इस प्रोफाइल आइकन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको इस थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं कि डिलीट चैट का। अब आपको यहाँ पर डिलीट चैट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब भी आप किसी से Snapchat पे मैसेज करते हैं तो वहाँ पर वह जब भी मैसेज आपका देखता है तो वह मैसेज आपका ऑटोमेटिक डिलीट हो जाता है। तो यहाँ पर उसका आप सेटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखना चाहते हैं कि यहाँ पर आप सेटिंग करना चाहते हैं कि अगर वह मेरा मैसेज देखे उसके बाद भी मेरा मैसेज डिलीट नहीं हो, तो सिंपल यहाँ पर आपको एक चौबीस आफ्टर यहाँ पर व्यूइंग का जो ऑप्शन मिल रहा है, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। वहाँ पर वह मैसेज देखेगा, उसके वह चौबीस घंटा के बाद ही वह मैसेज डिलीट होगा, उससे पहले नहीं होगा। और आप चाहते हैं कि वह मैं, हम मैसेज भेजें और वह देख ले, उसके बाद वह मैसेज ऑटोमेटिक डिलीट हो जाए, तो यहाँ पर यह आफ्टर व्यूइंग का जो ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम चाहते हैं कि चौबीस घंटा के बाद मेरा मैसेज डिलीट होए देखने के बाद, तो यहाँ पर हम चौबीस our after viewing पे क्लिक कर देते हैं। तो इस तरह से आप Snapchat पे चैट सेटिंग कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।